हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Khatri Educare में। लास्ट वीडियो में हमने digit, न्यूमेरल्स और नंबर्स के बारे में पढ़ा था। आज के वीडियो में हम 1 digit, 2 digit, 3 digit से लेकर 9 digit तक के नंबर्स में स्मॉलेस्ट सबसे छोटे नंबर्स और ग्रेटेस्ट सबसे बड़े नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे। यानी कि जो हमने डिजिट्स देखी थी 0 से लेकर 9 तक, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 9। आज हम इन 10 digit, ये जो 10 डिजिट्स है, इनसे मिलकर बनने वाले नंबर्स उसके बारे में पढ़ेंगे। और जितने भी बड़े से बड़े नंबर्स क्यों ना हो, उनका जो बेसिक है वो ये 10 डिजिट्स ही है। इन्हीं 10 digit से मिलकर ही बड़े से बड़ा नंबर बनता है। अगर हम काउंटिंग की भी बात करते हैं तो काउंटिंग कैसे बनती है, वो काउंटिंग भी इन्हीं 10 digit से ही बनती है। कोई भी नंबर कितना ही बड़ा क्यों ना हो, 0 से लेकर अगर इनफाइनाइट तक का भी नंबर है तो वो भी 0 से लेकर 9 तक जो 10 digit है इन सब से ही मिलकर बनता है। अगर कोई नंबर में एक नंबर है, उसमें अगर हम एक digit ऐड करते हैं तो उसका नेक्स्ट नंबर आता है और इसी पैटर्न में काउंटिंग बनती है। अब देखिए कैसे होता है। अगर मैं बात करूं, ये डिजिट्स है हमारे पास में, सबसे छोटा digit कौन सा है? 0 है। ये है smallest digit, या इसको हम कह सकते हैं कि smallest 1 digit का नंबर है। इस 1 digit में 0 + 1 अगर मैं करता हूं तो क्या मिलेगा? 1। 1 में 1 digit ऐड करता हूं तो क्या मिलेगा? 2। 2 में 1 digit ऐड करता हूं तो क्या मिलेगा? 3। और ऐसे ही ये आगे के नंबर्स हमें मिलते जाएंगे। वैसे ही अगर मैं greatest digit की बात करूं तो सबसे बड़ा greatest digit कौन सा है? 9 है। इसको हम ग्रेटेस्ट 1 digit number भी कह सकते हैं।
अब मैं ये greatest digit 9 में अगर 1 digit ऐड करता हूं तो क्या मिलता है? 10। ये 10 में 1 ऐड करता हूं, क्या मिला? 11। 11 में 1 digit ऐड करता हूं, क्या मिला? 12। तो इसी तरह से ये जो काउंटिंग है 0 से लेकर इनफाइनाइट तक, ये इन्हीं 10 अंकों से मिलकर ही बनती है। तो चलिए सीखते हैं कि अब 1 digit number से लेकर जो 9 digit तक के नंबर्स होते हैं उनमें कौन कौन से नंबर आते हैं और उनमें कौन सा सबसे बड़ा नंबर है और कौन सा सबसे छोटा नंबर है। आज मैं आपको बहुत ही एक आसान और बढ़िया ट्रिक दिखाने वाला हूं। वो ट्रिक से आप बड़े से बड़े नंबर बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए हम एक टेबल ड्रॉ करते हैं। ये टेबल में हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ नंबर्स। नंबर्स मीन्स ये हमारे पास कौन से digit के नंबर्स हैं। फिर मैं लिखता हूँ उसका smallest digit, फिर लिखता हूँ उसका ग्रेटेस्ट। यानी कि पहले नंबर्स लिखते हैं 1 digit 2 digit, फिर उसका सबसे smallest number कौन सा होगा और greatest number कौन सा होगा। तो देखिए ये 1 digit, 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, 8 digit और ये 9 digit. अब देखिए हमें पता है कि जैसे 1 digit number है, 1 digit number में सबसे smallest, सबसे छोटा नंबर कौन सा होता है? वो होता है 0। जो हमारी digit 0 से 9 तक होती है, 0 सबसे smallest और 9 हो गया ग्रेटेस्ट, सबसे बड़ा नंबर हो गया 9, सबसे छोटा हो गया 0। अब देखिए यहाँ पे smallest है और यहाँ पे ग्रेटेस्ट है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें पता है सबसे बड़ा जो नंबर है वो 9 ही होता है, तो 2 digit हम यहाँ क्या करेंगे, सीधा ही 2 बार 9 लिख देंगे। जितने भी digit का नंबर हो उसका ग्रेटेस्ट में 9 ही आएगा, जितने भी उसमें अंक का ग्रुप है वो सब 9 ही आएंगे। जैसे 3 digit है तो 3 digit में 3 बार 9, 4 digit है 4 digit में 4 बार 9, 5 digit में 5 बार 9, 6 digit में 6 टाइम 9, 7 digit में 7 टाइम्स, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5, ये 6 और ये 7। 8 digit में 8 टाइम्स, 1 2 3 4 5 6 7 और ये 8, और ये 9 digit number में 9 टाइम्स, 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9। अब देखिए, अब बात करते हैं smallest number. अब 0 से लेकर 9 तक, ये तो 1 digit हो गया। अभी हमने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, अगर मुझे इसका अगला अंक निकालना है तो क्या करेंगे, इसमें एक digit ऐड कर देंगे। यानी कि अगर मैं 9 प्लस 1 करता हूं तो क्या आता है, 10। तो 2 digit number में 10 smallest number है और greatest number है 99। 3 digit number के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे अभी 99 प्लस 1, ये आ गया 1 0 0। तो 3 digit number में 100 जो है smallest number है और 999 greatest number है। वैसे ही 4 digit में क्या आएगा, 999 प्लस 1, 1 0 0 0, ये 1000 आ गया। तो 4 digit number में 1000 smallest number है और ये 4 टाइम्स 9 greatest number है। तो यहाँ पे क्या हुआ देखिए, पहले स्टार्ट होता है smallest number 0 से, 2 digit में एक बार 1 आएगा, एक बार 0 आएगा, 3 digit में एक बार 1 आएगा, फिर 2 बार 0 आएगा, 4 digit में एक बार 1 आएगा, 3 बार 0 आएगा। यानी कि अब मुझे 5 जो digit का नंबर निकालना है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक बार 1 लिखूंगा, रिमेनिंग 4 digit, 4 digit में 1 2 3 एंड 4, ये मेरा बन गया 5 digit का smallest number. 6 digit के लिए क्या करूंगा, 1, फिर 1 2 3 4 एंड 5। 7 digit के लिए एक digit में 1 और रिमेनिंग जितनी भी digit है 6 digit, ये 1 2 3 4 5 एंड 6। 8 digit में 1, फिर 7 digit 0, 1 2 3 4 5 6 and 7। 9 digit में 1, then ये 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8। तो देखिए ये 1 से लेकर 9 digit तक में smallest number कौन से होते हैं और greatest number कौन से होते हैं। आप ऐसे भी कर सकते हैं कि 1 digit number 0 से लेकर 9 तक होते हैं, 2 digit number 10 से लेके 99 तक रहते हैं। 3 digit number 100 से लेके 999 तक रहते हैं। इसी तरह जो है 9 digit number जो हमारा होता है ये नंबर से 1 और पीछे 8 टाइम्स 0 से लेके जो है यहाँ पर ये 9 टाइम्स 9 तक रहता है। अब ये बड़े बड़े नंबर है, हम इनको पढ़ेंगे कैसे, ये हम आपको आने वाले वीडियो में बताने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, यह सबसे आसान और बढ़िया तरीका है smallest और greatest number बनाने का। आप भी इसी मेथड से कितने भी डिजिट का नंबर हो बड़ी आसानी से बना सकते हैं। होप कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.